दूसरे टेस्ट मुकाबले के तीसरे दिन पलट गया पूरा मुकाबला। शुभमन गिल के शतक के बाद गेंदबाजों के कमाल के दम पर टीम इंडिया पहुँची जीत के करीब। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर हमारे चैनल में। दोस्तों, भारत और इंग्लैंड के बीच खेले जा रहे दूसरे टेस्ट मुकाबले के तीसरे दिन टीम इंडिया ने इतिहास रच दिया है, जहां पर भारतीय टीम अब जीत की तरफ आगे बढ़ चुकी है। तो दोस्तों, हम आपको बताने वाले हैं इस वीडियो में कि आखिरकार तीसरे दिन के खेल में किस प्रकार से टीम इंडिया ने मुकाबले को पलटा। पूरा हाईलाइट हम आपको बताएंगे, लेकिन दोस्तों उससे पहले आप भी चाहते हैं कि टीम इंडिया इस मुकाबले को शानदार तरीके से जीतकर सीरीज़ में एक एक की बराबरी कर ले, तो इस वीडियो को लाइक जरूर कर दें और साथ ही साथ अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं इस बेहद शानदार मुकाबले का पूरा हाईलाइट शुरुआत से ही। तो दोस्तों, आज तीसरे दिन के खेल की एक बार फिर शुरुआत करने उतरे रोहित शर्मा और उनके साथ यशस्वी जायसवाल। लेकिन दोस्तों, आज तीसरे दिन के खेल में भारतीय टीम की शुरुआत अच्छी नहीं हुई और सातवें ओवर की चौथी गेंद पर जेम्स एंडरसन ने रोहित शर्मा को बोल्ड करके पेविलियन भेज दिया। रोहित शर्मा अपने आज के मुकाबले में कुछ भी रन नहीं कर पाए और कल के स्कोर पर ही जेम्स एंडरसन का शिकार बनकर पेविलियन लौटे। उन्होंने इक्कीस गेंदों का सामना किया और तेरह रन बनाकर रोहित अपना विकेट गंवा बैठे। इसके बाद दोस्तों, यहाँ पर जेम्स एंडरसन की ही गेंद पर नौवें ओवर की तीसरी गेंद पर यशस्वी जायसवाल भी स्लिप में जो रूट को अपना कैच थमा बैठे और भारतीय टीम को एक और झटका लगा और यहाँ पर यशस्वी जायसवाल को भी पेविलियन भेजने में कामयाब हुए जेम्स एंडरसन और दो विकेट लेकर यहाँ पर शानदार शुरुआत कर दी इंग्लैंड की। यशस्वी की हम बात करें तो सत्ताईस गेंदों पर सत्रह रन बनाकर पेविलियन लौटे। इसके बाद दोस्तों, शुभमन गिल का शानदार परफॉर्मेंस जारी रहा और उन्होंने दसवें ओवर की तीसरी गेंद पर टॉम हार्टली के एक बेहतरीन चौका जड़ा, जहां पर उन्होंने और मिड विकेट की तरफ गेंद को चौके के लिए बाउंड्री लाइन के पार भेजा। तो वहीं पर इसके बाद उनके बल्ले से इस मुकाबले का पहला छक्का सत्रहवें ओवर की आखिरी गेंद पर देखने को मिला, जहां पर उन्होंने इस प्लेट सामने की तरफ शानदार छक्का जड़ा शोएब बशीर की गेंद पर। तो वहीं पर इसके बाद अठारहवें ओवर की चौथी गेंद पर भी उनके बल्ले का एज लगकर गेंद चार रनों के लिए चली गई। हालांकि स्लिप में खड़े थे जो रूट, लेकिन उनसे गेंद थोड़ी दूर रही और भाग्यशाली चौका यहां पर मिला। तो वहीं पर इसी ओवर की पांचवी गेंद पर उन्होंने फाइन लेग की तरफ एक और कमाल का चौका यहाँ पर जड़ दिया और इस ओवर में भी दो चौके उनके बल्ले से देखने को मिले। इसके बाद बीसवें ओवर की दूसरी गेंद पर श्रेयस अय्यर ने भी शानदार तरीके से फाइन लेग की तरफ ही गेंद को चौके के लिए बाउंड्री लाइन के पार भेजा और दोनों बल्लेबाजों के बीच शानदार पचास रनों की पार्टनरशिप मात्र स्वतंत्र गेंदों पर ही पूरी हो गई। इसके बाद तेईसवें ओवर की दूसरी गेंद पर शुभमन गिल ने एक बार फिर शानदार परफॉर्मेंस दिखाया और एक और शानदार कट शॉट के जरिए बिहाइंड the square गेंद को चार रनों के लिए बाउंड्री लाइन के पार भेजा। तो इसी ओवर की पांचवी गेंद पर भी उनके बल्ले से एक और कमाल का चौका देखने को मिला और इस बार बैकवर्ड पॉइंट की तरफ गेंद को चार रनों के लिए भेजकर इस ओवर में भी दो बेहतरीन चौके जड़े। इसके बाद चौबीसवें ओवर की दूसरी गेंद पर टॉम हार्टली के मिड विकेट की तरफ एक शानदार चौका श्रेयस अय्यर के बल्ले से भी देखने को मिला। यह भी एक कमाल का शॉट था। इसके बाद दोस्तों छब्बीसवें ओवर की तीसरी गेंद पर शुभमन गिल ने शानदार परफॉर्मेंस करते हुए एक और शानदार चौका सामने की तरफ जड़ दिया। यह भी कमाल का शॉट था जहां पर उन्हें एक और चौका मिला। तो वहीं पर शानदार परफॉर्मेंस शुभमन गिल का जारी रहा और उन्होंने सत्ताईसवें ओवर की तीसरी गेंद पर एक और शानदार चौके के साथ अपना बेहतरीन अर्धशतक पूरा कर लिया। नंबर तीन पर बल्लेबाजी करते हुए ये इनका पहला अर्धशतक था जो कि साठ गेंदों पर पूरा हुआ। लेकिन इसके बाद दोस्तों यहाँ पर अट्ठाईसवें ओवर की पहली गेंद पर बड़ा शॉट खेलना चाहते थे श्रेयस अय्यर, लेकिन एक कमाल का कैच बेन स्टोक्स ने पकड़ा जहां पर 25 यार्ड पीछे की तरफ दौड़कर उन्होंने श्रेयस को पेविलियन भेजा, जिन्होंने बावन गेंदों पर उनतीस रन बनाए। इसके बाद नए बल्लेबाज रजत पाटीदार क्रीज पर उतरे तो उन्होंने इकतीसवें ओवर की पहली गेंद पर एक कमाल का चौका यहां पर स्क्वायर लेग की तरफ चढ़ दिया। कमाल का शॉट था यह भी। लेकिन इसके बाद दोस्तों यहाँ पर इकतीसवें ओवर की आखिरी गेंद पर रजत पाटीदार भी अपना विकेट गंवा बैठे। उनके बल्ले का इनसाइड एज लगा, लेकिन कमाल का कैच बेन फोकस ने पकड़ा और भारतीय टीम को चौथा झटका लगा। अच्छी बल्लेबाजी जरूर कर सकते थे रजत पाटीदार, लेकिन इस मुकाबले में उन्नीस गेंदों का सामना करने के बाद नौ रन बनाकर पेविलियन लौटे। इसके बाद नए बल्लेबाज अक्षर पटेल क्रीज पर उतरे तो उन्होंने शानदार तरीके से लंच ब्रेक तक टीम इंडिया का और भी कोई विकेट नहीं गिरने दिया। वहीं पर दोस्तों लंच टाइम तक अक्षर पटेल तेरह गेंदों पर दो तो वहीं पर शुभमन गिल अठहत्तर गेंदों पर साठ रन बनाकर क्रीज पर थे। आज के दिन के इस सेशन की हम बात करें तो इस ओवर में भारतीय टीम ने 102 रन बनाए और चार विकेट गंवाए। वैसे इस सेशन की बात करें तो ये दोनों टीमों के बीच शेयर रहा, लेकिन दोस्तों अब भारतीय टीम के पास दो सौ तिहत्तर रनों की बढ़त हो चुकी थी और छः विकेट अभी भी भारतीय टीम के हाथ में थे। तो वहीं पर इसके बाद आज के दिन के दूसरे सत्र में एक बार फिर अक्षर पटेल और शुभमन गिल क्रीज पर उतरे तो यहाँ पर दोस्तों शानदार बल्लेबाजी करके दिखाई अक्षर पटेल ने, जब उन्होंने छत्तीसवें ओवर में एक कमाल का चौका जेम्स एंडरसन की गेंद पर लगाया। तो इसके बाद एक बार फिर उन्होंने चालीसवें ओवर की पांचवी गेंद पर भी कमाल का परफॉर्मेंस करते हुए कवर ड्राइव के जरिए एक बार फिर गेंद को एक्स्ट्रा कवर बाउंड्री लाइन के पार भेजकर एक और शानदार चौका जड़ दिया। अब दूसरे सत्र में भी टीम इंडिया की शुरुआत शानदार हो चुकी थी, लेकिन इसके बाद इकतालीसवें ओवर की दूसरी गेंद पर रेहान अहमद की गेंद को एक बार फिर से शानदार तरीके से छह रनों के लिए बाउंड्री लाइन के पार भेजा शुभमन गिल ने। एक लॉफ्टेड शॉट के जरिए लॉन्ग ऑन बाउंड्री लाइन के पार भेजकर कमाल का छक्का उन्होंने जड़ा। तो वहीं पर इसी ओवर की तीसरी गेंद पर भी उनके बल्ले से स्लॉग स्वीप के जरिए एक और शानदार चौका देखने को मिला। बिहाइंड the square गेंद को उन्होंने चौके के लिए बाउंड्री लाइन के पार भेजकर इस ओवर की दो गेंदों पर दस रन बना लिए, लेकिन ओवर की चौथी गेंद को भी उन्होंने नहीं बख्शा और चौथी गेंद पर भी कमाल का शॉट खेला मिड विकेट की तरफ और एक और चौका लगाकर अपने स्कोर को अस्सी रनों के पार पहुंचा दिया। अब धीरे धीरे वो अपने कदम शतक की ओर आगे बढ़ा रहे थे, जबकि टीम इंडिया अब मजबूत स्थिति में पहुंचती हुई नजर आ रही थी। तभी शानदार बल्लेबाजी करते हुए एक और चौका यहां पर शुभमन गिल ने शोएब बशीर की गेंद पर लगाया, जब उन्होंने पचासवें ओवर की तीसरी गेंद पर भी एक शानदार चौका जड़ा। तो इसके बाद अक्षर पटेल ने भी कमाल की बल्लेबाजी करते हुए टॉम हैटली की गेंद पर मिड विकेट की तरफ एक और शानदार चौका जड़ दिया। यह भी एक कमाल का शॉट था। इसके बाद शुभमन गिल अपने शतक के बिल्कुल नज़दीक पहुंचते हुए नजर आ रहे थे और उन्होंने अपना कमाल का शतक बावनवें ओवर की चौथी गेंद पर सिंगल के साथ पूरा किया और नंबर तीन पर बल्लेबाजी करते हुए ये इनका पहला शतक है भारतीय टीम के लिए, जबकि टेस्ट कैरियर में ये इनका तीसरा शतक था।
132 गेंदों पर ही इन्होंने अपना शानदार शतक पूरा कर लिया और टीम इंडिया के लिए मुश्किल समय में एक शानदार पारी खेलने में वो कामयाब हुए। इसके बाद पचपनवें ओवर की आखिरी गेंद पर एक और शानदार चौका मिडॉन के ऊपर से खेला अक्षर पटेल ने और गेंद को बाउंड्री लाइन के पार भेजा। हालाँकि यहाँ पर अच्छी तरीके से बल्लेबाजी चल रही थी टीम इंडिया की, लेकिन तभी छप्पनवें ओवर की आखिरी गेंद पर रिवर्स स्वीप करना चाहते थे शुभमन गिल, लेकिन गेंद उनके ग्लव्स पर लगकर सीधे विकेट कीपर के हाथों में चली गई और भारतीय टीम को शुभमन गिल के रूप में झटका लगा। उन्होंने एक सौ सैंतालीस गेंदों पर 104 रनों की शानदार पारी खेली। इसके बाद सत्तावनवें ओवर की पांचवी गेंद पर भी उनके बल्ले से एक और शानदार चौका अक्षर पटेल ने जड़ दिया, जब रेहान अहमद की एक शॉर्ट गेंद पर उन्होंने फाइन लेग की तरफ गेंद को चौके के लिए भेज दिया। लेकिन इसके बाद अक्षर पटेल भी ज़्यादा देर तक टिक नहीं पाए और साठवें ओवर की आखिरी गेंद पर एक कमाल के रिव्यू ने उनकी पारी को भी समाप्त किया, क्योंकि गेंद सीधे उनके पैड पर जाकर लग रही थी और वो पूरी तरीके से आउट थे। तो यहाँ पर अंपायर को अपना फैसला बदलना पड़ा और एक बार फिर अर्धशतक से चुक गए अक्षर पटेल, जिन्होंने चौरासी गेंदों पर पैंतालीस रनों की पारी खेली। तो इसके बाद दोस्तों यहाँ पर श्रीकर भारत ने चौंसठवें ओवर की पांचवी गेंद पर मिडॉन की तरफ भी एक शानदार शॉट खेला और गेंद को चौके के लिए बाउंड्री लाइन के पार भेज दिया और इसी के चलते आज तीसरे दिन टी ब्रेक तक भारतीय टीम ने दो सौ सत्ताईस रन बना लिए छह विकेट के नुकसान पर। इस सेशन की हम बात करें तो भारतीय टीम ने अपने दो महत्वपूर्ण विकेट गंवाए और उनतीस ओवर में सत्तानवे रन बनाए। ये सेशन भी दोनों टीमों के बीच से रहा, लेकिन भारतीय टीम के पास अब तीन सौ सत्तर रनों की शानदार बढ़त हो चुकी है। लेकिन दोस्तों इसके बाद तीसरा सत्र टीम इंडिया के लिए उतना अच्छा नहीं रहा, क्योंकि तीसरे सत्र की शुरुआत ही भारतीय टीम के लिए रेहान अहमद की गेंद पर श्रीकर भरत के विकेट के साथ हुई, जहां पर बेन स्टोक्स ने एक शानदार कैच पकड़ा और श्रीकर भरत इस मुकाबले की इस बारे में कुछ भी खास नहीं कर पाए, 28 गेंदों पर 6 रन बनाकर चलते बने। तो वहीं पर इसके बाद दोस्तों छियासठवें ओवर की पांचवी गेंद पर नए बल्लेबाज कुलदीप यादव भी बड़ा शॉट खेलना चाहते थे, गेंद हवा में खड़ी हुई और उसके नीचे आ गई डकेट और यहाँ पर एक और झटका टीम इंडिया को लगा। कुलदीप यादव अपना खाता भी नहीं खोल पाए और पांच गेंदों का सामना करने के बाद शून्य पर ही वो चलते बने। तो इसके बाद दोस्तों यहाँ पर रविचंद्रन अश्विन ने कमाल की बल्लेबाजी करते हुए तिहत्तरवें ओवर की पहली गेंद पर एक शानदार चौका उनके बल्ले से देखने को मिला। तो इसके बाद सतहत्तरवें ओवर की चौथी गेंद पर भी उन्होंने कमाल की बल्लेबाजी करते हुए एक कमाल का छक्का लॉन्ग ऑन के ऊपर से जड़ दिया। ये कमाल का शॉट था जहां पर उन्होंने स्टेप डाउन करके गेंद को छह रनों के लिए भेजा। तो वहीं पर इसकी अगली गेंद पर उन्होंने एक बार फिर शानदार परफॉर्मेंस दिखाया और एक और बेहतरीन चौका जड़ दिया। यहाँ पर भी गेंद को बैकवर्ड स्क्वायर लेग की तरफ चौके के लिए उन्होंने बाउंड्री लाइन के पार भेजा। लेकिन इसके बाद दोस्तों टीम इंडिया को एक और झटका अठहत्तरवें ओवर की चौथी गेंद पर लगा, जब जसप्रीत बुमराह के बल्ले से गेंद किनारा लेकर सीधे स्लिप में खड़े बेयरस्टो के हाथों में चली गई और भारतीय टीम को एक और झटका लगा। जसप्रीत ने अश्विन का बढ़िया साथ दिया, 26 गेंदों का सामना किया लेकिन खाता नहीं खोल पाए। इसके बाद रविचंद्रन अश्विन भी उन्नीसवें ओवर की तीसरी गेंद पर अपना catch wicket keeper Ben Foakes को थमा बैठे और भारतीय टीम 255 रनों पर ऑल आउट हो गई। लेकिन इंग्लैंड के सामने भारतीय टीम ने तीन सौ निन्यानवे रनों का शानदार लक्ष्य रखा। रविचंद्रन अश्विन की बात करें तो उन्होंने उनतीस रनों की शानदार पारी खेली। वहीं पर इस लक्ष्य का पीछा करने उतरी इंग्लैंड की टीम की एक बार फिर कमाल की शुरुआत रही। इंग्लैंड की टीम की तरफ से डकेट और क्रॉली पारी की शुरुआत करने उतरे तो दूसरे ओवर की पांचवी गेंद पर डकेट ने शानदार चौका लगाया। तो इसके बाद दूसरे ओवर की आखिरी गेंद पर भी उनके बल्ले से एक और कमाल का चौका देखने को मिला। जबकि दोस्तों चौथे ओवर में क्रॉली के बल्ले से भी दो बेहतरीन चौके मुकेश कुमार की गेंदों पर देखने को मिले। इसके बाद इस मुकाबले में इस पारी का पहला छक्का कुलदीप यादव के ओवर में देखने को मिला, जब एक कमाल का शॉट खेलते हुए गेंद को सीधे छह रनों के लिए लॉन्ग ऑन के ऊपर से क्रॉली ने बाउंड्री लाइन के पार भेज दिया। तो इसके बाद दोनों बल्लेबाजों की दमदार बल्लेबाजी जारी रही और दोनों बल्लेबाजों ने शानदार परफॉर्मेंस करते हुए टीम के लिए एक बार फिर कमाल की शुरुआत के साथ ही 50 रनों की पार्टनरशिप पूरी कर डाली मात्र पैंसठ गेंदों पर ही। लेकिन इसके बाद ग्यारहवें ओवर की पांचवीं गेंद पर रविचंद्रन अश्विन ने डकेट को यहां पर एक कमाल के श्रीकर भरत के कैच के चलते पेविलियन भेज दिया और भारतीय टीम के नाम पहली सफलता कर दी। डकेट की हम बात करें तो 27 गेंदों पर 28 रन बनाकर वो रविचंद्रन अश्विन का शिकार बने। वहीं पर इसके बाद दोस्तों आज के दिन का तीसरे सत्र का खेल भी समाप्त हो गया। इंग्लैंड की टीम ने 14 ओवर में सड़सठ रन बना लिए एक विकेट के नुकसान पर, लेकिन अभी भी इनकी टीम को 332 रन चाहिए जीत के लिए, जबकि भारतीय टीम को 9 विकेट। तो दोस्तों आपको क्या लगता है कल टीम इंडिया इस मुकाबले को जीत पाएगी? आप हमें अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर दें। धन्यवाद।